नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आप सभी देख रहे हैं Job Alert Guru. क्या आपको पता है कि श्रमिक कार्ड से अधिकतम पच्चीस हजार रुपए छात्रवृत्ति, साथ ही श्रमिक कार्ड से पैंतीस हजार रुपए तक नगद पुरस्कार मिल सकता है। साथियों, अगर आपका श्रमिक कार्ड बना हुआ है तो आप किस तरह से पच्चीस हजार रुपए छात्रवृत्ति, अगर आपके अच्छे परसेंटेज है, मेधावी छात्र छात्रा है, तो आप किस तरह से पैंतीस हजार रुपए तक नगद पुरस्कार ले सकते हैं। अगर आपका श्रमिक कार्ड बना हुआ है तो किस तरह से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और किस तरह से ऑफलाइन फॉर्म भर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि आपके ग्राम पंचायत में श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति के लिए अगर किसी ने भी फॉर्म भरा हो तो आप सूची कैसे देख सकते हैं। साथ ही अगर आपने श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति लेने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर रखा है लेकिन आपको ये नहीं पता है कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ या फिर नहीं हुआ या फिर किसी प्रकार का ऑब्जेक्शन है, तो आप सूची से कैसे देख सकते हैं उसका स्टेटस कि आपका फॉर्म अप्रूव हुआ या फिर नहीं हुआ। श्रमिक कार्ड से मिलने वाली छात्रवृत्ति से जुड़े हुए हर जानकारी जानने के लिए आप हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। हम आपको पूरा डिटेल के साथ में बताने वाले हैं कि श्रमिक कार्ड से किस तरह से छात्रवृत्ति मिलती है और किस तरह से नगद पुरस्कार मिलता है। आइए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बता दें कि श्रमिक कार्ड से किस तरह से छात्रवृत्ति मिलती है, किस तरह से फॉर्म भरा जाता है।
आप सभी देख सकते हैं ये है श्रमिक कार्ड कह सकते हैं, मजदूर कार्ड कह सकते हैं, लेबर कार्ड भी कह सकते हैं। ये है श्रमिक कार्ड। अब श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति कैसे मिलेगी? श्रमिक कार्ड से आपको अधिकतम पच्चीस हजार रुपए छात्रवृत्ति मिलती है। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि कक्षा के अनुसार कितनी कितनी छात्रवृत्ति दी जाती है। श्रमिक कार्ड से अलग अलग कक्षाओं के अनुसार अलग अलग छात्रवृत्ति दी जाती है और छात्र छात्रा और विशेष योग्यजन को अलग अलग रुपए मिलते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कक्षा छह से आठ तक के छात्र को आठ हजार रुपए, वही छात्रा या फिर विशेष योग्यजन है तो नौ हजार रुपए मिलते हैं। वही कक्षा नौ से बारह तक छात्र को नौ हजार रुपए, वहीं छात्रा विशेष योग्यजन को दस हजार रुपए मिलते हैं। ये कक्षा नौ से बारह तक पास होना चाहिए, कक्षा छः से आठ तक की मार्कशीट पास होना चाहिए। अगर आईटीआई पास स्टूडेंट है तो छात्र को नौ हज़ार रुपये, वहीं छात्रा विशेष योग्यजन को दस हज़ार रुपये मिलते हैं। अगर किसी के पास डिप्लोमा पास किया हुआ है तो छात्र को दस हज़ार रुपये, वहीं छात्रा या फिर विशेष योग्यजन को ग्यारह हज़ार रुपये मिलते हैं। और इसी के साथ स्नातक सामान्य पास छात्र को तेरह हज़ार रुपये, वहीं छात्रा विशेष योग्यजन को पंद्रह हज़ार रुपये श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति मिलते हैं। वहीं स्नातक प्रोफेशनल की हम बात करें तो छात्र को अठारह हज़ार रुपये, वहीं छात्रा या फिर विशेष योग्यजन को बीस हज़ार रुपये श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति मिलते हैं। वहीं स्नातकोत्तर यानी कि PG सामान्य के लिए छात्र को पंद्रह हजार रुपये, वहीं छात्रा विशेष योग्यजन को सत्रह हजार रुपये मिलते हैं। स्नातकोत्तर प्रोफेशनल कोर्स पास छात्र को तेईस हजार रुपये, वहीं छात्रा विशेष योग्यजन को पच्चीस हजार रुपये मिलते हैं। तो दोस्तों श्रमिक कार्ड से अधिकतम छात्रवृत्ति पच्चीस हजार रुपये मिलती है और ये स्नातकोत्तर प्रोफेशनल कोर्स पास वालों को मिलती है, छात्रा या फिर विशेष योग्यजन को मिलती है, छात्र को केवल तेईस हजार रुपये मिलते हैं। अगर आप मेधावी छात्र छात्रा हैं, आपके अच्छे परसेंटेज हैं, तो आप भी मेधावी पुरस्कार ले सकते हैं। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं क्या आपने श्रमिक कार्ड छात्रवृत्ति के लिए कभी फॉर्म भरा है, क्या आपको छात्रवृत्ति मिली या फिर नहीं मिले।
मेधावी छात्र छात्राओं को नगद पुरस्कार की हम बात करें तो कक्षा आठ से लेकर दस तक चार हजार रुपये मिलते हैं। कक्षा ग्यारह और बारह के मेधावी छात्र छात्राओं को छह हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है। वहीं डिप्लोमा के मेधावी छात्र छात्राओं को दस हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है। वहीं स्नातक के मेधावी छात्र छात्राओं को श्रमिक कार्ड से आठ हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है और श्रमिक कार्ड से स्नातकोत्तर मेधावी छात्र छात्राओं को बारह हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है। वहीं स्नातक प्रोफेशनल मेधावी छात्र छात्राओं को पच्चीस हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है। वहीं स्नातकोत्तर प्रोफेशनल मेधावी छात्र छात्राओं को श्रमिक कार्ड से पैंतीस हजार रुपये नगद पुरस्कार मिलता है। ये नगद पुरस्कार और छात्रवृत्ति दोनों ले सकते हैं। साल में आप केवल एक ही छात्रवृत्ति ले सकते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति हो। तो इस तरह से आपको नगद पुरस्कार और छात्रवृत्ति दोनों मिलाएं तो साठ हजार रुपये होते हैं। यानी कि श्रमिक कार्ड से पच्चीस हजार रुपये छात्रवृत्ति मिल सकती है और पैंतीस हजार रुपये नगद पुरस्कार मिल सकता है। तो इस तरह से श्रमिक कार्ड से आपको छात्रवृत्ति और नगद पुरस्कार साठ हजार रुपये मिल सकते हैं। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि आपकी अगर ग्राम पंचायत में किसी ने भी श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरा है तो उसका स्टेटस आप कैसे देख सकते हैं। आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपकी ग्राम पंचायत में किन किन को श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति दी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इस वेबसाइट की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और वहां से सूची आप इस तरह से देख सकेंगे। यहाँ पर आप शहरी है या फिर ग्रामीण यहाँ से सेलेक्ट कर लें। उसके बाद में ब्लॉक का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको पंचायत का नाम सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में योजना का नाम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर श्रमिक कार्ड से जुड़े हुए सभी योजनाओं के नाम आपको मिल जाएंगे और योजना में यहाँ पर आपको निर्माण श्रमिक शिक्षा व कौशल विकास योजना सेलेक्ट कर लेना है और सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आप सभी एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं कि श्रमिक कार्ड नंबर दिए गए, पुराने रजिस्ट्रेशन नंबर दिए गए, बेनिफिशियरी का नाम दिया गया, स्कीम का नाम दिया गया, अप्रूव डेट भी दी गई है, यानी कि फॉर्म एक्सेप्ट हुआ या फिर नहीं हुआ, कोई ऑब्जेक्शन है, रिजेक्ट हुआ, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आपने भी फॉर्म भरा है श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति के लिए तो इस तरह से आप अपनी पूरी ग्राम पंचायत की सूची चेक कर सकते हैं। वहीं दूसरी ग्राम पंचायत की एक और सूची हम आपको दिखाने वाले हैं और इस ग्राम पंचायत में अगर आप चेक करेंगे तो बहुत सारे फॉर्म छात्रवृत्ति के लिए भरे जा चुके हैं और बहुत सारों के फॉर्म रिजेक्ट भी हुए हैं और बहुत सारे के फॉर्म एक्सेप्ट भी हुए हैं, यानी कि अप्रूव भी हुए हैं। और यहाँ पर अगर आपका स्टेटस न्यू एप्लीकेशन है तो इसका मतलब अभी आपका फॉर्म है वो पेंडिंग है, एक्सेप्ट है तो इसका मतलब आपके खाते में छात्रवृत्ति आ जाएगी या फिर आ गई होगी। फर्दर इंक्वायरी है, इसका मतलब है कि अभी आपके ऊपर इंक्वायरी की जाएगी, यानी कि वेरीफाई किया जाएगा कि छात्रवृत्ति के लिए जो फॉर्म भरा गया है वो सही है या फिर नहीं है। आपकी ग्राम पंचायत में जब भी इंक्वायरी के लिए आएंगे तो आपको कॉल करके बुला लिया जाएगा। वहां पर आपको जो भी फॉर्म भरते समय डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपलोड किए थे वही डॉक्यूमेंट आपको इंक्वायरी के समय जमा करवाने होते हैं और डॉक्यूमेंटों में स्टूडेंट के आईडी कार्ड की कॉपी भी जमा करवानी होगी।
अगर स्टेटस में रिजेक्ट आ रहा है तो इसका मतलब आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि आपको फॉर्म सावधानी पूर्वक भरना चाहिए या फिर इंक्वायरी के समय आपको सही डॉक्यूमेंट जमा करवाने चाहिए या फिर ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आपने डॉक्यूमेंट सही तरीके से अपलोड नहीं किए गए, इस वजह से हो सकता है कि रिजेक्ट हो गया होगा। रिजेक्ट होने के और भी कई कारण हो सकते हैं। अब हम आपको दिखाने वाले हैं कि ऑनलाइन फॉर्म सही तरीके से श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति लेने के लिए कैसे भरा जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको S S O dot Rajasthan dot G O V dot in open कर लेना है, S S O I D लगाना है, पासवर्ड लगाना है, ये कैप्चा कोड टाइप करना है, लॉगिन कर देना है। अगर किसी की S S O I D बनी हुई है, I D password याद नहीं है तो फॉरगेट कर सकते हैं। अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उस वीडियो को देखकर आप आसानी से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे डैशबोर्ड ओपन होगा तो यहाँ पर आपको सर्च करना है एल ए बी। जैसे आप इतना लिखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा लेबर डिपार्टमेंट मैनेजमेंट सिस्टम। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लेबर डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। साथियों, आप इस वीडियो के साथ में अंत तक बने रहिए। हम आपको आज सिखाने वाले हैं कि श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाएगा। आपका टाइम है वो वेस्ट नहीं होगा, हम आपको कुछ सिखाएंगे। यहाँ पर B O C W welfare board पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आप श्रमिक कार्ड बना भी सकते हैं, श्रमिक कार्ड रिन्यू भी कर सकते हैं, सरकारी योजनाओं के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और श्रमिक कार्ड को प्रिंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करना है अप्लाई फॉर स्कीम। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो श्रमिक कार्ड से जितनी भी सरकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं उन सब का नाम आ जाएगा। हमें यहाँ पर छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो निर्माण श्रमिक शिक्षा व कौशल विकास योजना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से एलिजिबिलिटी अगर चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो फॉर्म आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्म भरते समय एक बात का ध्यान रखना है कि जिस भी क्लास के लिए आप छात्रवृत्ति का फॉर्म भर रहे हैं वो पास होनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं हो कि जिस कक्षा में आप पढ़ाई कर रहे हैं उसके लिए छात्रवृत्ति का फॉर्म भरेंगे। जिस विद्यार्थी ने जो कक्षा पास कर ली है उसी के लिए छात्रवृत्ति का फॉर्म भरा जाएगा। जैसे ही यहाँ पर श्रमिक कार्ड के नंबर डाले जाएंगे, लेबर कार्ड के, उसके बाद में डिटेल ऑटोमेटिक आ जाएंगे। यहाँ पर किसके लिए छात्रवृत्ति का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, स्टूडेंट का नाम यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में स्टूडेंट की डिटेल भरनी होगी। यहाँ पर जिस भी स्कूल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं या फिर जिससे भी आपने पास किया है उस कॉलेज या फिर स्कूल का नाम टाइप करेंगे। उसके बाद में आप कौन सी क्लास के लिए छात्रवृत्ति चाहते हैं वो क्लास यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में सजेशियस स्टूडेंट है तो इसमें भी आप यस कर दीजिए। ये है वो नगद पुरस्कार वाला सजेशियस स्टूडेंट। उसके बाद में कैटेगरी को आपको सिलेक्ट कर लेना है, जो भी है मेल फीमेल, तो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। साथ ही यहाँ पर श्रमिक कार्ड की डिटेल भी इस तरह से दिखाई देनी चाहिए। श्रमिक कार्ड नंबर, श्रमिक कार्ड वाले का नाम, father name, date of birth, male female और उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट का नाम और यहाँ पर फोटो। अब हमें भरना है कंस्ट्रक्शन वर्कर सर्टिफिकेट डिटेल भरना है। यहाँ पर आपने निर्माण श्रमिक का कहाँ पर काम किया है, रजिस्टर्ड कॉन्ट्रैक्टर या फिर लेबर इंस्पेक्टर या फिर ग्राम सेवक, एम्प्लॉयर, कॉन्ट्रैक्टर या फिर फर्म में आपने कहां पर निर्माण श्रमिक का काम किया है। और जिस भी विद्यार्थी के माता पिता के नाम से श्रमिक कार्ड है, उन्होंने जहां पर भी श्रमिक का काम किया है उसका नाम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। एम्प्लॉयर का मतलब है कि मान लीजिए आपने किसी फर्म या फिर कोई कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू काम नहीं किया गया, आपने किसी गांव या फिर शहर में अपने पड़ोसी या फिर मोहल्ले में ही कहीं पर भी मकान बनाने का काम किया है, मजदूर का काम किया है, तो एम्प्लॉयर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने जिसके भी घर में काम किया है उसके आधार कार्ड की कॉपी लगानी होगी, साथ में आधार कार्ड पर मोबाइल नंबर भी लिखवाने होंगे, सेल्फ अटेस्टेड भी आधार कार्ड को करवाना होगा। यहाँ पर जिसके भी घर पर आपने काम किया उसका नाम, पूरा address, Aadhaar number, male female, mobile number सब कुछ यहाँ पर टाइप करना होगा। उसके बाद में जिसका भी श्रमिक कार्ड है उसकी बैंक डिटेल ऑटोमेटिक रहेगी। यहाँ पर account number, IFSC code, bank का नाम, बैंक के एमआईसीआर कोड, पूरा बैंक का एड्रेस रहेगा और अकाउंट होल्डर का नाम भी रहेगा। और अगर किसी ने नरेगा में काम किया है तो ग्राम सेवक सेलेक्ट करके डिटेल भर सकते हैं। अब यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। सबसे ज़रूरी है जिस कक्षा या फिर कोर्स के लिए छात्रवृत्ति चाहते हैं उसका फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। साथ ही शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान के प्रधान के द्वारा ऑफलाइन फॉर्म भरा हुआ स्कैन करके अपलोड करना होगा। और उसके बाद में पिछले 12 महीने में निर्माण श्रमिक होने का और कम से कम 90 दिन निर्माण श्रमिक का काम किया हुआ होना चाहिए। तो यहाँ पर पिछले 12 महीने में 90 दिन निर्माण श्रमिक काम करने का सर्टिफिकेट का फॉर्मेट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। नियोजक, संपत्ति मालिक, ठेकेदार का या फिर कॉन्ट्रैक्टर या फिर फर्म के नाम से यहाँ पर भरवाना होगा। जहाँ पर भी आपने काम किया है उसी के द्वारा ये सर्टिफिकेट भरवाना होगा और पिछले 12 महीने में निर्माण श्रमिक 90 दिन होने का सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। अगर किसी ने निर्माण श्रमिक का काम नहीं किया गया है, अगर नरेगा जॉब कार्ड में मान लीजिए साल में 90 दिन काम किया है तो उसकी अटेंडेंस पीडीएफ में डाउनलोड करके यहाँ पर अपलोड करनी होगी। और दो नंबर जो डॉक्यूमेंट है, शिक्षण या फिर प्रशिक्षण संस्थान के प्रधान द्वारा प्रपत्र के निर्धारित कॉलम में हस्ताक्षर एवं मोहर की प्रति, तो यहाँ पर आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना होगा और उसके बाद में स्कैन करके यहाँ पर अपलोड करना होगा। फॉर्म कैसा होगा वो हम आपको अभी दिखा देते हैं। ये फॉर्म है, आप सभी देख सकते हैं। इस फॉर्म को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा प्रपत्र एक, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं प्रपत्र वन दिया गया है। यहाँ पर स्टूडेंट की फोटो लगा देना है और यहाँ पर संस्था प्रधान के हस्ताक्षर होंगे, पद का नाम होगा और यहाँ पर मोहर लगाई जाएगी। ये संस्था प्रधान के द्वारा पूरी डिटेल भरी जाएगी। जैसे ये फॉर्मेट कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में स्कैन करना है, स्कैन करके दो नंबर ऑप्शन पर अपलोड कर देना है, यानी कि शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान की जगह अपलोड कर देना है। उसके बाद में ये कैप्चा कोड टाइप करेंगे और सेंड रिक्वेस्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम सेंड रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। फॉर्म सबमिट होने के बाद में आपको ये देखते रहना है कि आपका फॉर्म अप्रूव हुआ या फिर नहीं हुआ, किसी प्रकार का कोई ऑब्जेक्शन है तो उसे तुरंत क्लियर करना होगा। साथियों ये तो था आज का हमारा वीडियो कि श्रमिक कार्ड से छात्रवृत्ति कैसे मिलते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जानकारी के साथ। वीडियो देखने धन्यवाद साथियों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका दिन शुभ हो।